कांग्रेस नेता टीएस सिंहदेव ने कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी बदले जाने पर कहा कि अखिल भारतीय स्तर पर कुछ बदलाव किए गए हैं। उनमें से एक बदलाव ये है कि कुमारी शैलजा को उत्तराखंड कांग्रेस का प्रभार मिला है और सचिन पायलट को chattisgarh कांग्रेस का प्रभार मिला है, इसलिए उनका स्वागत है। कुमारी शैलजा यहाँ काम कर चुकी है। एक वरिष्ठ नेता के रूप में उन्होंने हमारा समर्थन किया और हमें प्रेरित किया। उन्हें मेरी हार्दिक शुभकामनाएँ। टीएस सिंहदेव ने हार के कारणों पर कहा कि हार की वजह कभी एक नहीं बल्कि कई होती है। भ्रष्टाचार से जुड़े कुछ मुद्दे सामने आए, ऐसा लगता है कि कुछ अधिकारियों ने गलत किया और उन्हें अभी भी बंधक बनाकर रखा गया है। इसका असर भी पार्टी पर पड़ सकता है। समन्वय में कुछ विसंगति भी हो सकती है। हमें ये सुनिश्चित करना चाहिए कि समन्वय बना रहे।
जी, कुछ परिवर्तन अखिल भारतीय स्तर पे हुए हैं और उनमें ये भी परिवर्तन है। शैलजा जी को उत्तराखंड का प्रभार मिला है, सचिन पायलट जी को chattisgarh का। तो उनका स्वागत है और शैलजा जी का बहुत आभार कि एक बहुत ही परिपक्व नेत्री के रूप में उन्होंने यहाँ कार्य किया था, हम सबका सहयोग किया था, हम सबका मनोबल बढ़ाया था। उनको सदैव बहुत शुभकामनाएं।
लोकसभा दो हज़ार चौबीस
हार के अनेकों कारण होंगे, एक कोई कारण कभी नहीं रहता, एक से ज्यादा कारण रहते हैं।
आपके हिसाब से क्या लगता
इसमें देखिए हम कमजोर कहाँ पड़े, हम ट्राइबल एरिया में कमजोर पड़े। बस्तर और सरगुजा में 26 सीटें हैं, हमको 4 मिली। पिछले बार हमको 25 मिली थी। जब 68 सीट हम जीते थे तो जहाँ 25 सीट हमको मिली थी वहाँ हमको 4 सीट मिली। शहरी क्षेत्र हैं, हम मोटा मोटी मानते हैं कि 20 हैं। पिछले बार हमको 16 मिले थे, इस बार हमको 3 मिले। तो ये 26 और 20 कितना हो गया, 46 सीटें हो गई, आधे से ज्यादा। इन 46 में से पिछले बार कितनी मिली थी, 25 और 17, 42 सीटें मिली थी 46 सीटों में से। अब की कितनी मिली है, 7। तो ये हार का एक सीधा कारण है। फिर अन्य बातें जो आई, भ्रष्टाचार को लेके बातें आई, आ, कुछ अधिकारियों ने गलत काम किए ऐसा लगता है, जो अभी भी आ, बंदी हैं, कहीं ना कहीं इस प्रकार की भी बात आई, उसकी आँच भी पार्टी के ऊपर हो सकता है कि आई होगी। कहीं और आपस के तालमेल की कहीं ना कहीं कमी रही हो, उसकी भी हमको समीक्षा करनी चाहिए कि आपस का तालमेल हमेशा बना रहे, उसका संतुलन ना बिगड़ा बिगड़े, इसकी भी समीक्षा होनी चाहिए। कार्यकर्ताओं का मनोबल हम कितना बना के रख सके। 5 साल हम सरकार में थे तो कार्यकर्ताओं को एक उम्मीद होती है कि ये हमारी सरकार है। ये सारी बातों का खुले मन से किसी के प्रति कोई बात नहीं है, सामान्य बात है कि ये परिवार है, कांग्रेस का परिवार है, और इसको देखना चाहिए कि अपने सारे सदस्यों में क्या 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 बातें हैं। अगर ऐसी कुछ बात है तो भविष्य में हमको ऐसा नहीं होने देना।
तो क्या लगता है जैसे?